Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar DBT agriculture वेबसाइट के बारे में। दोस्तों, मुझे बहुत सारे लोग यहाँ पे comment कर रहे थे, बहुत सारे लोग यहाँ पे मैसेज कर रहे थे कि Bihar DBT agriculture जो वेबसाइट है वो वेबसाइट यहाँ पे ओपन नहीं हो रहा है। कुछ इस तरीके का यहाँ पे एरर दिखाई दे रहा है, यानी कि प्राइवेसी एरर जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो आप हमें जानकारी दीजिए कि किस तरीके से ये जो वेबसाइट है वो ओपन होगा और किस तरीके से हम अपना आवेदन कर पाएंगे या फिर अपना जो स्टेटस है वो चेक कर पाएंगे। दोस्तों, हम आपको यहाँ पे जानकारी दे दें कि ये जो आप लोगों का एरर है ये बहुत ही छोटा एरर है, आप जो इसको सिर्फ एक मिनट में जो यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन इस एरर को सॉल्व करने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जो कि मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। साथ में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे इस एरर को सॉल्व करना है और आप लोगों का जो वेबसाइट है वो ओपन होगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड को सब्सक्राइब बटन दबा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो।
तो जैसा कि आप देख पाओ दोस्तों, मैं जो है डीबीटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस वेबसाइट को ओपन करने का कोशिश कर रहा हूं और यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों कि बताया जा रहा है your connection is not private, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है आप लोगों को कनेक्शन का एरर दिखाई दे रहा है। आप लोगों का जो यहाँ पे प्राइवेसी एरर है, आप यहाँ पे देख पाओ कि प्राइवेसी एरर आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये प्राइवेसी एरर जो है सभी को दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे लोग चाहते हैं कि हम जो इसके बाद भी इस वेबसाइट को यूज़ कर सकें, तो किस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं वो हम आपको आगे बताएंगे। लेकिन मैं आप लोग को यहाँ पे कुछ जानकारी दे देना चाहता हूँ जिससे कि आपको जो है इसमें कुछ भी परेशानी ना हो, जिससे कि आपको जो है कोई भी परेशानी ना हो। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको यहाँ पे जानकारी देते हैं कि ये जो एरर है ये एरर क्यों आता है। तो यहाँ पे इस एरर का साफ-साफ यही मतलब है दोस्तों कि आप लोगों का जो ये वेबसाइट है ये वेबसाइट सिक्योर नहीं है, आप इस वेबसाइट पे ना जाएं, इसलिए जो है आप लोगों का ये एरर दिखाई देता है। हालांकि दोस्तों जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि डीबीटी जो agriculture वेबसाइट है ये सरकार की वेबसाइट है, फिर भी ये एरर क्यों आ रहा है? तो ये जो एरर है ये टेक्निकल रीजन की वजह से आ रहा है, कुछ टेक्निकल फॉल्ट हो गया है जिसके कारण कि यहाँ पे जो है ये एरर आ रहा है। जैसे कि यहाँ पे जो है इस वेबसाइट पे एसएसएल जो है लगा हुआ नहीं है, इसके कारण आप लोगों को जो है कुछ इस तरीके का एरर दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे ये सरकार का वेबसाइट है, आपको जो है इस पे ट्रस्ट है तो आप जो है इस वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं और इसको जो है यूज कर सकते हैं। ये सिर्फ आप लोगों के लिए एक वार्निंग है कि इस वेबसाइट पे जाने के बाद आप लोगों का जो यहाँ पे डाटा है वो यहाँ पे चुराया जा सकता है, आप लोगों का जो पासवर्ड है वो चुराया जा सकता है, तो इसलिए जो है आप लोगों का ये एरर दिखाई देता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपको इस वेबसाइट पे जाना किस तरीके से है। आप दोस्तों यहाँ पे एक बात का आपको और ध्यान रखना है कि आपको उसी वेबसाइट पे जो है इस मेथड को अपनाना है जिस वेबसाइट पे आपको भरोसा हो, यानी कि जिस वेबसाइट पे आप पहले जा आपको लगता है कि ये वेबसाइट गलत नहीं है, उसी वेबसाइट में आपको जो है इसके बाद भी यहाँ पे इंटर करना है। नहीं तो आप लोगों का और किसी वेबसाइट पे इस तरीके का एरर आता है तो आप उस वेबसाइट पे बिल्कुल ना जाएं।
तो इस बात का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपको इस वेबसाइट पे जाना किस तरीके से, तो आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे आप देख पाओ कि एडवांस का आपको ऑप्शन मिल रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे देगा। अब दोस्तों सेम प्रोसेस आपको अपने फोन में भी करना है और आपका जो यहाँ पे फोन में भी ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना और यहाँ पे आप देख पाओगे proceed to DBT agriculture website, यहाँ पे अनसेफ आप लोगों का दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। आप लोगों का जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा और आप जो है इसको यूज कर सकते हैं। आप देख लीजिए कि जो वेबसाइट है आप लोगों का ओपन हो रहा है। उसके बाद इस वेबसाइट पे आप जो है कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आपको उसी वेबसाइट पे जो है इस तरीके से ओपन करना है जिस वेबसाइट पे आपको भरोसा हो या फिर जो सरकार की वेबसाइट हो। बाकी किसी भी वेबसाइट पे आपको जो है इस प्रक्रिया को अपना कर यहाँ पे जो है इंटर नहीं करना है। तो मैंने आपको यहाँ पे जानकारी दे दिया है कि किस तरीके से आप लोगों का एरर आता है और किस तरीके से आप जो है एरर को सॉल्व कर सकते हैं। अब आप यहाँ से कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं है। जिस तरीके से आप लोगों का वेबसाइट चल रहा था उसी तरीके से वेबसाइट चलेगा। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।